आदरणीय बंधुओं, माताओं व मेरी प्यारी बहनों, राधे राधे। आप सभी का हमारे YouTube चैनल JeevanKiDhaara पर बहुत बहुत स्वागत है। बंधुओं, आज हम इस वीडियो में भगवान जगन्नाथ जी वे उनके भक्त की कथा सुनेंगे, जिसे सुनने सुनाने से भगवान जगन्नाथ जी की कृपा से भक्त की हर मन इच्छा पूर्ण होती है, उसके जीवन में नई नई खुशियाँ आती हैं। कथा सुनने के बाद यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो को शेयर व लाइक भी जरूर करें। कथा के अनुसार एक बार भगवान जगन्नाथ जी के परम भक्त बलराम दास जी रात्रि के समय मंदिर के बाहर टहल रहे थे। रात्रि का समय था, पूजा हो चुकी थी और मंदिर के द्वार भी बंद हो चुके थे। टहलते टहलते अचानक बलराम दास जी ने देखा मंदिर का सिंह द्वार खुला, उसमें से दो अबोध बालक बाहर आए और मंदिर से कुछ दूर स्थित झोपड़ी में चले गए। कुछ समय बाद बालक झोपड़ी से बाहर निकले, फिर से सिंह द्वार द्वारा मंदिर में प्रवेश किया और द्वार बंद हो गया। बलराम दास जी यह देखकर हैरान थे कि आखिर ये बालक कौन थे, मंदिर से बाहर कैसे आए, झोपड़ी में क्यों गए और फिर मंदिर में क्यों वापस चले गए। बलराम दास जी के मन में यह सब जानने की इच्छा थी, पर वह घर लौट गए। अगली रात्रि वह फिर से मंदिर के बाहर पहुंचे। आज भी वैसा ही हुआ। लगातार तीन चार दिन तक बलराम दास जी यह क्रिया देखते रहे। आखिर पांचवें दिन बलराम दास जी उस झोपड़ी में पहुंच गए जहां वह बालक जाते थे। झोपड़ी में जाकर बलराम दास जी ने देखा कि वह झोपड़ी प्रभु भक्त यानी कि भगवान जगन्नाथ जी के भक्त प्रभुदास की थी। प्रभुदास एक साधारण व्यक्ति था। वह पान बेचने का कार्य करता था और उससे जो आमदन होती उससे वह अपने परिवार का गुजारा करता और बाकी समय जगन्नाथ जी की भक्ति में व्यतीत करता। एक समय प्रभुदास भगवान जगन्नाथ जी के मंदिर में बैठा हुआ था और उनकी ओर निहार रहा था। प्रभुदास ने देखा कि भगवान जगन्नाथ जी को छप्पन प्रकार का भोग अर्पित किया गया है।
भगवान के भोग को देखकर प्रभुदास के मन में आया, प्रभु आप छप्पन प्रकार का भोग ग्रहण करते हो, पर काश भोजन के बाद आप पान भी पाते तो आपको भोजन पचाने में आसानी होती। भक्त के भाव को भगवान जान रहे थे और उसी रात्रि भगवान जगन्नाथ जी भाई बलभद्र के साथ बालक रूप में प्रभुदास के घर पहुंच गए। छोटे छोटे बालकों द्वारा जब पान मांगा गया तो प्रभुदास ने दे दिया और पान पाकर वह बालक फिर से वापस लौट गए। बलराम दास जी को यह सब देखकर समझने में देर न लगी कि ये भगवान जगन्नाथ जी हैं जो भक्त के घर पधारे हैं। यह सब देख बलराम दास जी प्रभुदास के पास गए और पूछा, ये बालक कौन थे और आपने इन्हें पान क्यों दिया? प्रभुदास ने कहा, मनमोहक छवि वाले ये सुकुमार जब मुझसे पान मांगते हैं तो मैं इन्हें निसंकोच दे देता हूँ। बलराम दास जी ने कहा कि फिर पान के बदले धन कितना लेते हो? प्रभुदास बोला, आप कैसी बातें करते हो, इन छोटे छोटे बालकों से कैसा धन? बलराम दास जी ने कहा, तुम्हारे घर का गुजारा पान बेचकर जो आमदन होती है उससे चलता है। यदि तुम ऐसे ही बिना धन के पान देते रहोगे तो घर का गुजारा कैसे चलाओगे? सुनो, अब कल जब ये तुम्हारे पास आए तो तुम इनसे अपने पान की कीमत मांगना। अगर ये धन देने में असमर्थ हों तो जो सफ़ेद चादर ये धारण करके आते हैं वे ले लेना। अब प्रभुदास पर बलराम दास जी की बातों का असर हो गया। अगली रात्रि जब वे दोनों बालक प्रभुदास की झोपड़ी पर पान पाने के लिए आए तो प्रभुदास ने उन्हें पान देते हुए कहा, आज तो ये पान तुम्हें मुफ्त में नहीं मिलेगा, इसके बदले धन देना होगा। वे दोनों बालक बोले, हमारे पास आज धन नहीं है, हम तुम्हें कल ला देंगे। पर आज प्रभुदास टस से मस ना हुआ, कहने लगा, धन नहीं है तो अपनी ये सफ़ेद चादरें मुझे दे जाओ। भगवान भक्त के भाव को जान रहे थे। उन्होंने अपनी चादरें उतारी, प्रभुदास को दी और लौट गए।
अगले दिन सुबह जब पुजारी ने मंदिर के पट खोले तो देखा भगवान जगन्नाथ जी व बलभद्र जी के ऊपर वह सफेद चादरें नहीं हैं जो संध्या पूजा के बाद भगवान के ऊपर डाली गई थी। पुजारी हैरान थे। धीरे धीरे ये बात चारों तरफ फैल गई कि भगवान की चादरें कहाँ गई। नगर के राजा रुद्र प्रताप तक भी ये बात पहुंच गई। यह सुन राजा क्रोधित हो उठा कि मंदिर से चादर कहाँ जा सकती है और यदि उन्हें किसी ने चुराया है तो वह दंड का अधिकारी है। राजा ने नगर में ये घोषणा करवा दी कि शीघ्रतिशीघ्र उन चादरों का पता लगाया जाए और यदि उन्हें किसी ने चुराया है तो उसे कठोर दंड दिया जाएगा। जब यह घोषणा भक्त बलराम दास जी ने सुनी तो वह राजा रुद्र प्रताप के पास पहुंचे, क्योंकि वह नहीं चाहते थे कि किसी निर्दोष को सजा मिले। राजा रुद्र प्रताप के पास पहुंचकर बलराम दास जी ने सारी घटना ज्यों की त्यों उन्हें बता दी कि कैसे भगवान प्रभुदास के पास पहुंचे, उससे पान पाया और उसके द्वारा कहने पर ही प्रभुदास ने उनसे उनकी चादरें मांगी। यह सब सुनकर राजा बड़ा हर्षित हुआ। वह स्वयं भगवान के उस भक्त के घर पहुंचा जहां भगवान पान खाने स्वयं जाते थे। राजा ने जाकर प्रभुदास के दर्शन किए। जब प्रभुदास को यह पता चला कि वे दोनों बालक कोई और नहीं बल्कि साक्षात भगवान जगन्नाथ जी व बलभद्र थे, तो वह भाव विभोर हो उठा। उसने वह दोनों चादरें लाकर राजा को दी। सफेद चादरों को देखते ही राजा पहचान गया कि ये वही चादरें हैं जो भगवान के ऊपर दी गई थी। राजा ने वह चादरें ली और भक्त प्रभुदास पर प्रसन्न होते हुए राजा ने कहा, अब से प्रत्येक दिन भगवान जगन्नाथ जी को भोजन भोग के साथ पान अर्पित करने का कार्य आपका होगा। तब से लेकर आज तक भगवान जगन्नाथ जी को छप्पन भोग के साथ पान सेवा भी दी जाती है। बोलो भगवान जगन्नाथ जी की जय। बंधु, भगवान जगन्नाथ जी की कृपा आप व आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। आपका घर आंगन खुशियों से महकता रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।